हेलो फ्रेंड्स, तो फाइनली बहुत ही लंबे समय के बाद मैं वापस आ चुका हूँ एक और वीडियो के साथ, और हमेशा की तरह आज की वीडियो भी एकदम हटके और यूनिक होने वाली है। अब भाई आप लोग पूछोगे कैसे और ऐसा क्या बताने वाला है तो वीडियो में, तो वैसे तो आपको टाइटल देख के अंदाज़ा आ ही गया होगा कि मैं क्या बताने वाला हूँ, पर फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, मैं एक ऑनलाइन टूल के बारे में आपको बताने वाला हूँ और जब मैं आपको उसका यूज़ बताऊँगा ना तो आप खुशी के मारे कूदने लगोगे। तो यहाँ पे जितने भी बिगिनर है, कभी ना कभी उनके दिमाग में ये चीज़ तो ज़रूर आई होगी कि काश हम भी अपना फेवरेट सॉन्ग बना पाते हैं, जो भी ट्रेंडिंग सॉन्ग्स चल रहे हैं वो खुद से बना पाते हैं काश। तो अगर मैं आपको बोलूँ कि अब मैं आपको एक जादू की छड़ी देने वाला हूँ जिसके थ्रू आप कोई भी अपना फेवरेट सॉन्ग ईजिली बना सकते हो, ठीक है, तो आपको कैसा लगेगा? अब लगना क्या है भाई, तूने तो दिल की बात छीन ली। तो आप कैसे पा सकते हैं उस जादू की छड़ी उर्फ टूल को और कैसे उसे यूज़ कर सकते हैं, ये सारा मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो को पूरी देखिएगा और अब शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले टूल का नाम और उसका यूज़ जान लेते हैं, ठीक है। तो टूल का नाम है ए आई फील, ठीक है, हाँ सही समझा आपने, ए आई फील। ये एक ऑनलाइन टूल है, उसके क्या क्या बेनिफिट्स है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहला बेनिफिट जो इस टूल का है वो ये है कि आप इसके थ्रू किसी भी सॉन्ग का हाई क्वालिटी इंस्ट्रूमेंटल और अकापेले जनरेट कर सकते हो बहुत ही आसानी से, या फिर मैं दूसरे शब्दों में कहूँ तो आप इसके थ्रू हाई क्वालिटी karaoke या फिर आप वोकल ट्रैक को सेपरेट कर सकते हो किसी भी सॉन्ग के, ठीक है। तो अब कुछ लोग बोलेंगे भाई ये काम तो और वेबसाइट भी कर लेती है, इसमें ऐसा क्या खास है? तो सबसे ज़्यादा खास और प्लस पॉइंट जो इस टूल का है वो ये है कि आप इस टूल के थ्रू अपने किसी भी फेवरेट सॉन्ग का मिडी जनरेट कर सकते हो बहुत ही आसानी से, ठीक है। तो अब जिन लोगों को मिडी ट्रैक के बारे में पता नहीं है मैं उन्हें बता देता हूँ मिडी ट्रैक होता क्या है, ठीक है। तो अगर आपने मेरे सॉन्ग के ट्यूटोरियल्स देखे होंगे तो उसमें मैं जनरली करता क्या हूँ, आपको अलग अलग इंस्ट्रूमेंट में अलग अलग पैटर्न्स दिखाता हूँ जिनकी ज़रूरत है हमें सॉन्ग को बनाने में, ठीक है। तो जो मेरे अलग अलग ट्रैक्स होते हैं जिनमें मेरा कुछ ना कुछ पैटर्न होता है उसी को मैं मिडी ट्रैक बोलता हूँ, ठीक है। अब इस टूल की मदद से होगा क्या, इस टूल से सिंपली ये होगा कि ये टूल आपको पूरा का पूरा जो पैटर्न जो सॉन्ग को बनने में लगा है वो सारा का सारा पैटर्न आपको एक ट्रैक में दे देगा, ठीक है। आपको सिंपली इसे इंपोर्ट करना होगा अपने बैंड लैब में, ठीक है, और कोई भी उसके लिए इंस्ट्रूमेंट आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। अब इस मिडी से फ़ायदा क्या होगा, इस मिडी से फ़ायदा ये होगा कि जैसे आपको कोई पैटर्न बजाना नहीं आ रहा, आपको हार्ड लग रहा है बजाने में, आपको समझ नहीं आ रहा कैसे बजाना है, तो आप इस मिडी से रेफर कर सकते हैं। इस मिडी के थ्रू आप हेल्प ले सकते हो कि कैसे बजाना है किसी पैटर्न को। बाकी इस सिंगल मिडी ट्रैक को आप अलग अलग ट्रैक्स में सेपरेट करके अपना पूरा सॉन्ग पा सकते हो, ठीक है, अगर आप इतना टाइम दो इस मिडी ट्रैक को तो। तो अब बहुत बातें हो गई, हमने जान लिया कि नाम क्या है टूल का, उसका यूज़ क्या है, ठीक है। अब फटाफट हम देख लेते हैं कि कैसे हम इसको एक्सेस कर सकते हैं टूल को, ठीक है, और कैसे हम इसको प्रॉपरली यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको करना है क्या है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र खोल लेना है, ठीक है। जो आपके फ़ोन में बाय डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र रहता है क्रोम ब्राउज़र, उसे आपको अपने फ़ोन में खोल लेना है। खुलने के बाद आपको एक बड़ा सा डब्बा दिखेगा, ठीक है, जिसका इस्तेमाल हम कोई भी चीज़ सर्च करने के लिए करते हैं। आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पे एक यूआरएल एंटर करना है, जो कि अभी मैं आपको बताऊंगा, वरना मैं आपको इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दूंगा। सिंपली उस लिंक पे क्लिक करके आप वेबसाइट पे डायरेक्ट पहुंच जाएंगे। तो जो यूआरएल आपको यहाँ पे एंटर करना है वो है A I feel dot M E, ठीक है, A I feel dot M E, ठीक है। आपको सिंपली इसे एंटर कर देना है यहाँ पे और सर्च वाले बटन पे क्लिक कर देना है।
थोड़ा सा टाइम ये लोड होगा, ठीक है। लोड होने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा इस website का। यहाँ सबसे टॉप में आपको website का नाम देखने के लिए मिल जाता है जो कि ए I feel मी, ठीक है। नीचे आपको देखने के लिए मिल जाता है लिखा हुआ है कि separate audio tracks and obtain piano notes online, ठीक है। वरना आपको और भी चीज़ें पढ़नी है कि कैसे क्या क्या काम करता है, तो नीचे बहुत सारा लंबा प्रोसेस लिखा हुआ है, वो सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हो अगर आपका मन कर रहा है, ठीक है। वरना सिंपली अगर मुझे शुरू करना है अपना काम, ठीक है, कैसे website काम करती है, तो सिंपली आपको गेट स्टार्टेड वाला बटन दिख रहा है ना, इस पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप क्लिक करोगे ये लोडिंग होने लग जाएगा, ठीक है। और थोड़ी देर लोड होने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे बता रहा है कि देखो ये चीज़ें सेपरेट आप कर सकते हो, ठीक है। जैसे आप थोड़ा नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे यहाँ पे आपको क्रिएट अकाउंट करने के लिए बोलेगा ये, ठीक है। ये चीज़ बहुत ज़रूरी है, ये आपको करनी पड़ेगी तभी आप आगे के स्टेप में पहुँच सकते हो, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, ये टोटली फ्री नहीं है ये टूल। अगर आप कोई भी सॉन्ग्स को मतलब सेपरेट करना चाहते हो या उसका midi जनरेट करना चाहते हो फ्री बेसिस पे, तो आप पाँच सॉन्ग्स का कर सकते हो। अगर आपको पाँच सॉन्ग से ज़्यादा का करना है तो आपको इस website को पे करना पड़ेगा मंथली बेसिस पे या ईयरली बेसिस पे, जैसा आपका मन हो। तो मैं तो आपको फ्री बेसिस पे बताने वाला हूँ, ठीक है। तो फ्री बेसिस पे यूज़ करने के लिए आपको सिंपली करना क्या होगा, ये ईमेल वाले बॉक्स में अपना ईमेल डाल लेना होगा, ठीक है, और कुछ पासवर्ड डाल के क्रिएट अकाउंट कर लेना होगा, ठीक है। वरना यहाँ पे आपको साइन अप विद google का ऑप्शन भी दिखता है, ठीक है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके फ़ोन में जो जो जीमेल होंगे उसकी एक विंडो खुल जाएगी, ठीक है। आपको सिंपली एक जीमेल पे क्लिक कर देना होगा और ऑटोमेटिकली इस ऐप में आपका अकाउंट बन जाएगा। जैसे ही आप अकाउंट क्रिएट कर लेते हो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाता है अगले पेज पे। यहाँ पे आपको अलग अलग ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाएंगे। जैसे पहला ऑप्शन है music from a YouTube video, जैसे कि अगर कोई यूट्यूब वीडियो है उसका जो म्यूजिक है अगर मुझे उसे सेपरेट करना है, उसके वोकल्स और इंस्ट्रूमेंटल या उसकी midi जनरेट करना है, तो मैं इस ऑप्शन पे क्लिक कर सकता हूँ, ठीक है। अगर कोई टिकटॉक वीडियो है, ठीक है, और उसका मुझे म्यूजिक या फिर इंस्ट्रूमेंटल अलग करना है, ठीक है, वोकल्स अलग करने या उसकी midi जनरेट करना है, तो मैं सेकंड वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर सकता हूँ, ठीक है। सिंपली जो चीज़ आपको करनी है उस पर एक बार आपको क्लिक कर देना है। देखो ये हाईलाइट हो गया, मतलब अभी ये सिलेक्टेड है, ठीक है। और नीचे की तरफ आपको और भी ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक है। जैसे कि आप नीचे जाओगे तो आपको अपलोड your audio file भी, अगर आपके फ़ोन में कोई ऑडियो फाइल है उसका अगर आपको इंस्ट्रूमेंटल और वोकल सेपरेट करने है या उसकी midi जनरेट करनी है तो सिंपल आप अपलोड करके भी ये काम कर सकते हो। बाकी अभी तो मैं आपको music from a YouTube video वाला ऑप्शन यूज़ करके दिखाऊंगा, क्योंकि सबसे बेस्ट मुझे यही लगा इस website में। आपको करना क्या है, music from a YouTube video वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना, ठीक है। अब ये हाईलाइट हो गया, चमकने लग गया, मतलब अब ये सिलेक्टेड है, ठीक है। अब आपको आगे क्या करना है, आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। जैसे आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे आपको यहाँ नीचे की तरफ देखने को मिल जाएगा यूट्यूब म्यूजिक वीडियो, और नीचे एक डब्बा होगा जिसमें लिखा होगा paste a link to a YouTube video, ठीक है। तो इस डब्बे में आपको वो लिंक पेस्ट कर देनी है जिसकी म्यूजिक को आपको सेपरेट करना है, इंस्ट्रूमेंटल वोकल्स को, या जिसका midi आपको जनरेट करना है। तो मैंने भी एक यूट्यूब वीडियो की लिंक कॉपी कर रखी थी, तुझे कितना चाहने लगे karaoke की, ठीक है। मैंने सिंपली यहाँ पे उसे पेस्ट कर दिया उस लिंक को, ठीक है। अब आपको गो वाला जो बटन दिख रहा है इस पर सिंपली टैप कर देना है, ठीक है। गो पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऊपर से एक ऐसी विंडो आ जाएगी, ठीक है। इसमें लिखा होगा सेंडिंग डेटा, आपको थोड़ा सा इंतजार करना है। थोड़ी देर बाद आपके सामने ऐसा कुछ लिखा आने लग जाएगा कि the song is being processed now, ठीक है। और ये भी नीचे लिखा होगा कि जैसे ही वो सॉन्ग पूरा प्रोसेस्ड हो जाएगा उसकी लिंक आपको आपके जीमेल पे मिल जाएगी, जिससे आपने इसमें अकाउंट बना रखा होगा, ठीक है।
वरना अगर आपको देखना है कि आपका सॉन्ग कितना परसेंट प्रोसेस्ड हुआ, ठीक है, तो आप यहाँ पे माई ट्रैक वाला जो आपको बटन दिख रहा है, एक तो गॉट it का, एक माई ट्रैक वाला, तो आपको माई ट्रैक वाले बटन पे सिंपल क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा टाइम पेज को लोड होने में लगेगा। लोड होने के बाद आपके सामने आपकी प्रोफाइल पेज आ जाएगी, ठीक है। आपको क्या करना है, सिंपल स्क्रॉल करना है इस प्रोफाइल पेज को नीचे नीचे की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको नीचे देखो योर ट्रैक्स करके एक हेडिंग लिखी होगी और इसके नीचे आपको वो ट्रैक का नाम देखने के लिए मिल जाएगा जिसकी अभी प्रोसेसिंग चल रही है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है तुझे कितना चाहने लगे karaoke, report creation is in progress, ठीक है। और अभी यहाँ पे जीरो परसेंट दिख रहा है क्योंकि अभी काम चल रहा है, ठीक है। तो अभी मैं आपको थोड़ी देर बाद दिखाता हूँ जब ये हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा सक्सेस हो चुका है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। अब यहाँ पे ऑप्शन आने लग गया ओपन रिपोर्ट का, ठीक है। आप देख सकते हो ओपन रिपोर्ट का ऑप्शन आ रहा है। सिंपल मैं क्या करूँगा, ओपन रिपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। तो हमारा रिपोर्ट वाला पेज लोड हो रहा है, ठीक है। थोड़ा टाइम इसको लोड होने में लगेगा और इसी पेज में आपको अपना मेन ट्रैक, आपका अकापेला ट्रैक, आपको अपना इंस्ट्रूमेंटल ट्रैक, मिडी ट्रैक और साथ ही साथ जो पियानो नोट की जो शीट होगी वो सारी चीज़ें आपको इसी पेज में मिल जाएगी रिपोर्ट वाले। आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा रहा है just a moment we are loading your report. तो आपको थोड़ा सा टाइम, जरा सा टाइम आपको इंतजार कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद आपके सामने कुछ एक ऐसी विंडो आ जाएगी। यहाँ सबसे ऊपर आपको इनपुट ट्रैक की हेडिंग देखने के लिए मिल जाती है। इसके जस्ट नीचे आपको सॉन्ग का नाम देखने के लिए मिल जाएगा जिसकी लिंक आपने इसे प्रोवाइड करी होगी, ठीक है। और उसके जस्ट नीचे जो आपको ये प्ले करने का बटन दिख रखा है, अगर आप जैसे इस पर क्लिक करोगे आपको वो ओरिजिनल सॉन्ग सुनाई देने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। बाकी बैकिंग ट्रैक है, अपना कराओके ट्रैक है, इंस्ट्रूमेंटल ट्रैक, ठीक है, इसे भी मैं प्ले कर सकता हूँ या सिंपली डाउनलोड कर सकता हूँ। अगर मुझे इसे डाउनलोड करना है तो डाउनलोड वाले बटन पर मैं सिंपली यहाँ क्लिक कर दूंगा, ठीक है। तो ये डाउनलोड होने लग जाएगा। नीचे आपको वॉइस ट्रैक अक्का पहले का भी दिख जाता है, ठीक है। अगर आपको वॉइस ट्रैक डाउनलोड करना है जो कि इसने सेपरेट कर रखा है तो आपको सिंपली डाउनलोड वाली नीचे वाले बटन पर क्लिक करना है, डाउनलोड हो जाएगा। और नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको इंस्ट्रूमेंटल मिडी भी देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। इसी मिडी ट्रैक की मैं बात कर रहा था, आप इसे भी प्ले करके सुन सकते हो, ठीक है। और अगर आपको डाउनलोड करना है तो नीचे यहाँ डाउनलोड मिडी का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, आप इस पर सिंपली क्लिक कर सकते हो और वो मिडी डाउनलोड हो जाएगी आपके फ़ोन में। बाकी यहाँ पे आपको और भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे म्यूजिक शीट पीडीएफ, जिस चीज़ की मैं बात कर रहा था कि पियानो नोट की शीट भी आपको प्रोवाइड कर देती है वेबसाइट, ठीक है। और आपको म्यूजिक शीट किस फॉर्म में चाहिए, पीडीएफ फॉर्म में या एक्सएमएल फॉर्म में, वो चीज़ आप उस हिसाब से डाउनलोड कर सकते हो नीचे से। जैसे मुझे ये इंस्ट्रूमेंटल मिडी डाउनलोड करनी है तो मैं सिंपली क्या करूँगा, डाउनलोड मिडी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ ये हंड्रेड परसेंट लोड हो जाएगा और अपने आप ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगा। देख सकते हो आप, ये फटाफट डाउनलोड हो गया क्योंकि फोर्टीन पॉइंट ट्वेंटी के बी का था। मैं आपको डाउनलोड्स में जाके भी दिखा देता हूँ, देख सकते हो आप यहाँ मिडी अंडरस्कोर फाइल फॉल्स करके ये देखो मिडी फाइल मेरी डाउनलोड हो चुकी है, ठीक है। बाकी अगर आपको और भी चीज़ें डाउनलोड करनी है, जैसे आपको म्यूजिक शीट पीडीएफ या म्यूजिक शीट एक्सएमएल फॉर्म में डाउनलोड करना है तो सिंपली आप इन चीज़ पे भी क्लिक करके उसे डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे तो हमारा सारा काम पूरा हो चुका है, ठीक है। जैसे आपकी भी मिडी डाउनलोड हो जाए तो अब आपको क्या करना है, अपने फ़ोन में फाइल मैनेजर खोल लेना है, ठीक है। जैसे आप फाइल मैनेजर खोलोगे आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक डाउनलोड वाला बटन दिखाई देने के लिए मिलेगा आपको, जहाँ पे मेरा फोर थर्टी एट लिखा है, मैं सिंपल इस पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ सबसे टॉप पे वो फाइल दिखा रहा है जो कि मैंने लेटेस्ट डाउनलोड करी है, ठीक है। तो आप देख सकते हो यही मीडिया अभी जो मैंने डाउनलोड करी थी, ठीक है, मीडिया अंडरस्कोर फाइल फॉल्स करके, ठीक है। तो सिंपल आपको करना क्या है, इस पर टैप करना है, ठीक है, आपको इस मीडी पे, और यहाँ पे आपको मोर वाला जो बटन दिखेंगे दो डॉट वाले, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको रीनेम वाला ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। अब आपको इसे रीनेम कैसे करना है, क्या रीनेम करना है, तो आपको इसके नाम के आगे बस आपको लगा देना है डॉट एम आई डी, ठीक है, डॉट मिड लगा देना है आपको, और बस सिंपल टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। आप जैसे ही यहाँ पे मैंने टिक करा, ये बोला changing the file extension make the file unusable, तब भी आपको डबल एक और बार टिक पे क्लिक कर देना है, ठीक है।
तो एक और बार मैं क्लिक कर देता हूँ। अब ये बोल रहा है कि ये फाइल पहले से एग्जिस्ट करती है मेरे फ़ोन में, तो मैं सिंपली क्या करता हूँ, आगे जाके यहाँ पे कहीं पे वन टू थ्री फोर कुछ भी लगा देता हूँ, जैसे मैं वन लगा देता हूँ। अब मैं यहाँ पे इस टिक पे वापस क्लिक करता हूँ तो ये मेरी अब फाइल का एक्सटेंशन मैंने चेंज कर दिया, ठीक है। और इस फाइल के आगे आप म्यूजिक का एम्बलम भी बनाने लग गया, मतलब अब ये म्यूजिक फाइल बन चुकी है मेरी, ठीक है। अब इस फाइल को मैं इजीली बैंडलैब में इंपोर्ट कर सकता हूँ और इसे यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आपको इंपोर्ट करना है उस midi को अपने बैंडलैब में, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बैंडलैब के मेन इंटरफेस पे आ चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपको अलग अलग बटन देखने के लिए मिलेंगे। सिंपल आपको प्लस वाले बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पे मैं चले जाऊँगा अपना इंपोर्ट ट्रैक वाले ऑप्शन पर, ठीक है, जो कि मेरा इंपोर्ट ट्रैक वाला ऑप्शन था ना यहाँ पे, इस पर सिंपल मैं चले जाऊँगा और यहाँ पे टैप कर दूंगा इस बड़े वाले डब्बे पे। जैसे मैं टैप करता हूँ थोड़ा सा लोड होगा, लोड होने के बाद यहाँ पे मेरी फाइल मैनेजर खोल देगा, ठीक है। तो मैंने डाउनलोड में आप देख सकते हो ये रही नाइन नौ बज के थर्टी नाइन मिनट में मैंने ये डाउनलोड करा था, ठीक है। तो मैं सिंपल इस पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है, इस midi फाइल पे। जैसे आप midi फाइल पे क्लिक करते हो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस खुल जाएगा midi इंस्ट्रूमेंट या फिर वर्चुअल इंस्ट्रूमेंट का, ठीक है। अब आपको करना क्या है, जिस इंस्ट्रूमेंट से आप चाहते हो कि आपका midi ट्रैक बजे उस इंस्ट्रूमेंट को आपको सिंपली यहाँ से सिलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो जैसे मैं चाहता हूँ कि ग्रैंड पियानो से मेरा वो midi ट्रैक बजे, ठीक है, तो मैं सिंपल यहाँ पे ग्रैंड पियानो पे क्लिक कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा midi ट्रैक इंपोर्ट हो चुका है, ठीक है। नॉर्मल ट्रैक से थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि इसमें पैटर्न मेरा दिख रहा है साफ साफ, ठीक है। नॉर्मल ट्रैकों में मेरा पैटर्न नहीं दिखता। अब मैं आपको इसकी कॉर्ड शीट भी खोल के दिखा देता हूँ कि कहीं आपको लगे कि भाई ऐसे ही बोल रहा हूँ मैं, तो कॉर्ड शीट में भी आप देख सकते हो यहाँ पे पैटर्न बना हुआ है, ठीक है। और ये पैटर्न वही है तुझे कितना चाहने लगे सॉन्ग को जो बजाएगा, ठीक है, उस चीज़ का पैटर्न है। अब आखिर में एक और प्रूफ के लिए मैं आपको थोड़ा सा बजा के भी दिखा देता हूँ, वरना कॉपीराइट क्लेम तो आएगा ही यार, अब क्या करें। तो देखा आपने कैसे मेरा तुझे कितना चाहने लगे का midi जनरेट हो गया, ठीक है। और ये बिल्कुल ऐसे साउंड करता है जैसे नॉर्मल सॉन्ग में करता है, ठीक है। वैसे तो ये बहुत अच्छा काम करता है, ठीक है, पर कभी कभार इसके कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं कि ये हंड्रेड परसेंट बिल्कुल परफेक्ट नहीं होती इसकी midi, ठीक है। आपको लेंथ वगैरह एडजस्ट करनी पड़ती है बाहर की, ठीक है। अब यार इतना सब हो रहा है तो थोड़ी मेहनत खुद भी कर लेंगे तो कुछ जाएगा तो नहीं है ना। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ऐसी और अमेजिंग वीडियो के लिए चैनल पर बने रहिए, ठीक है। और फिर मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ।